हेलो बच्चों, तो अब हम डिस्कस करेंगे question number 21 from the chapter alcohol phenols and ethers. और इस क्वेश्चन में हमसे कहा जा रहा है to name the reagents that are used in following reactions. तो कुछ केमिकल रिएक्शंस हमें गिवन है। सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि हम क्या से क्या बना रहे हैं, यानी कि कौन सा हमारा रिएक्टेंट है और रिएक्टेंट जो भी कुछ गिवन है जिससे कि आप कुछ सर्टेन प्रोडक्ट को बना रहे हो, तो उस कन्वर्जन को कराने के लिए किस रिएजेंट को आप यूज करोगे, ये एक्चुअली आपको इस क्वेश्चन में डिस्कस करना है। ठीक है, तो हम लोग करते हैं इसको one by one, let's see कि हम कर पाते हैं कि नहीं कर पाते, और इसको कोशिश करो कि आप ओरली कर सको इस क्वेश्चन को। ठीक है, चलो सबसे पहले है oxidation of primary alcohol to carboxylic acid. देखो primary alcohol को अगर आप carboxylic acid में कन्वर्ट करोगे तो सीधी सी बात है आप क्या करा रहे हो, ऑक्सीडेशन। तो मैं कोई भी एक primary alcohol ले लेती हूँ, लेट्स से कि ये मेरा वो primary alcohol है, तो इसको मैं क्या करना चाह रही हूँ, इसको मैं carboxylic acid में कन्वर्ट करना चाह रही हूँ। क्या यहाँ कोई कार्बन नंबर इंक्रीज हो रहा है? नहीं हो रहा। यहाँ पे डायरेक्टली क्या हो रहा है, जो आपका alcohol है वो चाहे तो पहले कार्बोनिल में कन्वर्ट हो सकता था, फिर जाके कार्बोक्सिलिक में हो सकता था, लेकिन क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली alcohol से carboxylic acid बन रहा है तो सीधी सी बात है कि ऑक्सीडेशन तो हम करा रहे हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तो हम यूज कर रहे हैं, पर वो ना सिर्फ एक सिंपल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बल्कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। अब जैसे ही मैंने कहा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए KMnO4 या फिर K two O R two, potassium dichromate K two C R two O seven, और वो भी किसके अंदर, एसिडिक मीडियम के अंदर। न्यूट्रल मीडियम वाला भी काफी होता है, बट एसिडिक, अल्कलाइन या फिर न्यूट्रल मीडियम में they act like a very strong acid, और वो क्या कर सकते हैं, alcohol को कार्बोनिल में ना कन्वर्ट करके डायरेक्टली carboxylic acid के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट रिएक्शन। मैं आपको इनके आंसर्स टेक्स्ट फॉर्म में भी सारे शो कर दूंगी, बट एक बार के लिए अभी आप इसको देख लो। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट आता है आपका oxidation of a primary alcohol to aldehyde. Primary alcohol को मैं दूसरा एक यहाँ पे ले लेती हूँ ताकि आपको दिक्कत ना आए। Primary alcohol को aldehyde में कन्वर्ट करना है। Primary alcohol यानी मान लो फिर से ये आपका एक primary alcohol है जिसको कि आप किसमें, अब देखो ये तो काफी सिंपल हो गया। अब आप क्या करना चाह रहे हो कि आपके पास alcohol है, कार्बन नंबर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, उतने के उतने हैं, लेकिन अब मैं क्या कर रही हूँ, ऑक्सीडेशन तो कर रही हूँ, लेकिन अब मेरा माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से ही काम हो जाएगा, कोई बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की मुझे कोई खास जरूरत नहीं है। तो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में आप किसको ले सकते हो, जो वन ऑफ द बेस्ट है वो आपका Jones reagent, PCC, pyridinium chlorochromate हो सकता है। ठीक है, तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हो। अब क्योंकि इन रिएक्शंस को हम ऑलरेडी पहले कर चुके हैं तो बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, आपको यहाँ पे सिर्फ रिएजेंट्स बताने हैं। नेक्स्ट जो हमारा केस आता है वो है bromination of phenol to 2,4,6-tribromophenol। देखो ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपके पास में phenol है, ये है आपका phenol, जिसको कि आप किस में कन्वर्ट करना चाहते हो, उसका ब्रोमिनेशन करा रहे हो, आपको गिवन है। ब्रोमिनेशन तो करा रहे हो, लेकिन ब्रोमिनेशन कराने पे 2,4,6-tribromophenol, phenol का phenol रहेगा, लेकिन तीन पोजीशंस पे ऑर्थो ब्रोम, ऑर्थो पैरा पोजीशंस पे तीनों जगह पे जहां जहां पॉसिबल इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस हो सकते थे, हर उस जगह पे क्या हुआ, ब्रोमीन का सब्स्टिट्यूशन हो गया। तो ये तभी पॉसिबल होता है अगर आप ब्रोमीन को यूज करो किसी प्रोटिक, अ, पोलर सॉल्वेंट की प्रेजेंस में, ठीक है। तो इसलिए हम लेते हैं अगर एक्वस मीडियम, तब आपको सभी के सभी ऑर्थोपैरा पोजीशंस पे ब्रोमीन प्लस सब्स्टिट्यूटेड मिल जाता है। यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल कौन है आपका, electrophile is bromo, bromine plus, ठीक है, ब्रोमोनियम आयन, इसको ब्रोमोनियम आयन कहते हैं, ठीक है। अगर अब आपने यहाँ पे सी एस टू को लिया होता, कार्बन डाइसल्फाइड को लिया होता वाटर की जगह पे, तो सिर्फ आपका एक प्रोडक्ट या तो ऑर्थो ही बनता या फिर पैरा ही बनता, यानी दोनों अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनते। बट अगर आप एक एक्वस या फिर पोलर प्रोटिक मीडियम लेते हो तो सभी जितनी पॉसिबल सब्स्टिट्यूशन हो सकता था ऑर्थो पैरा पोजिशंस पे, उन सब पे सब्स्टिट्यूशन हो जाता है। यह चीज आप थोड़ा सा ध्यान रखोगे। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट रिएक्शन पे, वो है आपका Benzyl alcohol to benzoic acid, ठीक है। मैं यहाँ पे शो कर देती हूँ, ये है आपका Benzyl alcohol, ये मैं हम थोड़ी देर पहले कर कर ही आ रहे हैं आ, पिछले क्वेश्चन के अंदर, तो ये आप लोगों को ध्यान होगा भी वैसे तो। और ये है सी ओ ओ एच। देखो मैंने आप लोगों को एक बात बता रखी है, अगर आप Benzyl alcohol को benzoic acid में, मतलब कोई भी आपका कोई कार्बन चेन है जिसको कि आप डायरेक्टली, अ, benzoic acid में या फिर डायरेक्टली carboxylic acid को इंट्रोड्यूस करना चाहते हो, तो हमेशा एक रिएजेंट को ध्यान रखो, वो है आपका KMnO4, ठीक है। KMnO4 क्या होता है ना, बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो इस वजह से ये कोई भी एल्काइल ग्रुप जो कि डायरेक्टली जुड़ा हो बेंजीन के साथ में, या किसी भी तरह की एल्काइल चेन या फिर उसके ऊपर कोई और भी फंक्शनल ग्रुप हो जो कि डायरेक्टली बेंजीन से जुड़ा हो, तो उसको carboxylic acid के अंदर, अम, चेंज करने की कैपेसिटी रखता है, ठीक है। तो आप ध्यान रखो acidified KMnO4 को, राइट। अब चलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट वाले पार्ट पे। तो नेक्स्ट पार्ट में लेट्स सी क्या गिवन है, dehydration of propan two ol to propene, ठीक है। प्रोपेन टू ओल का मतलब हो गया, ये हो गया प्रोपेन टू ओल, जिसको कि हम किसमें कन्वर्ट करना चाहते हैं, अम, propene के अंदर, यानी कि इसके अंदर। तो यार ये तो बहुत सिंपल है, देखो आप देख सकते हो ये कौन सा रिएक्शन है जहां पे कि एक तरफ तो Hydrogen भी होगा, यानी कि आप क्या करा रहे हो, एलिमिनेशन। किस तरह का एलिमिनेशन, बीटा एलिमिनेशन आप कॉज कर रहे हो। और बीटा एलिमिनेशन जो है वो हम एसिड्स के प्रेजेंस में भी करा सकते हैं, बेस की प्रेजेंस में भी करा सकते हैं। तो लेट से मैं क्या ले लेती हूँ, एक बेस ले लेती हूँ। तो बेस भी कैसा होना चाहिए, अल्कोहलिक मीडियम में, क्योंकि हमने डिस्कस कर रखा है कि अगर आप बेस को अल्कोहलिक मीडियम में लोगे तो वो एलिमिनेशन कॉज करेगा, लेकिन अगर एक्वस मीडियम में ले लोगे तो फिर ऐसे में वो क्या शो करने लगेगा, वो शो करने लगेगा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। तो ये इस चीज को आप थोड़ा सा ध्यान रखोगे। फिर जो हमारा नेक्स्ट और लास्ट पार्ट आता है उसको हम डिस्कस कर लेते हैं, that is butane two one to butane two ol. ये है मेरा ब्यूटेन टू ओन यानी कि कीटोन, जिसको हम करना चाह रहे हैं कन्वर्ट ब्यूटेन टू ओल में। कीटोन को आप कन्वर्ट कर रहे हो Alcohol के अंदर, और ये कौन सा Alcohol है, सेकेंडरी Alcohol है। तो क्या कर रहे हो आप, रिड्यूस कर रहे हो, यानी कि रिडक्शन हो रहा है, तो एक रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत होगी। तो किसी भी तरह का एक रिड्यूसिंग एजेंट जो कि कीटोन को Alcohol के अंदर कन्वर्ट कर सके, जैसे कि आपका लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड हो सकता है, जैसे कि आपका sodium borohydride हो सकता है। इनमें से कोई भी जो रिड्यूसिंग एजेंट है, और भी कई सारे तरह के रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं जिनको कि आप इजीली कन्वर्ट कर सकते हो कीटोन को Alcohol में। ये चीज आप लोग हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपके पास aldehyde होता है उसको आप रिड्यूस करते हो तो वो primary alcohol में रिड्यूस होगा, अगर आपके पास कीटोन है तो वो हमेशा ही सेकेंडरी Alcohol के अंदर रिड्यूस होगा। ठीक है, बस इतना सा पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अब जो भी इनके कुछ सॉल्यूशंस हैं, आंसर्स हैं, वो मैं आपको टेक्स्ट पार्ट से यहाँ से जो बुक में गिवन है वो भी दिखा देती हूँ। अदरवाइज सिर्फ यही वो रिएजेंट्स नहीं है, इनके अलावा भी कई सारे रिएजेंट होते हैं, तो आप उनको भी चाहे तो यूटिलाइज कर सकते हो। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में मैंने हालाँकि आप लोगों को अल्कोहलिक सोडियम हाइड्रोक्साइड की बात बताई है, आप चाहे तो यहाँ पे H3PO4 या फिर आप चाहे तो आप H2SO4 जो कि एक एसिड है और अच्छा डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, इनको भी यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे सिर्फ हमने कुछ रिएजेंट्स को मेंशन किया है, पर इन्हीं रिएक्शंस को कराने के लिए और भी कई सारे रिएजेंट्स अवेलेबल है जिनको कि हम हमारी जरूरत के हिसाब से, अवेलेबिलिटी के हिसाब से हम यूज कर सकते हैं। The only thing is that कि आपको रिएजेंट्स की पहचान होनी चाहिए कि कौन सा रिएजेंट किस तरह का वर्क कर सकता है। ओके, सो आई गेस कि आपको ये क्वेश्चन नंबर 21 बहुत क्लियरली अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जिसमें कि हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 को डिस्कस करेंगे। So till then take care, thank you so much, good bye and, uh, please subscribe the channel अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो।